आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि living room में सोफ़े के पीछे वाली वॉल को कम budget में कैसे डेकोरेट कर सकते हैं, जो देखने में ओवरडन भी ना लगे और बहुत भड़कीला कॉम्बिनेशन भी ना लगे।
हेलो एवरीवन, welcome back. मैं हूं स्वाति और आप देख रहे हैं Backyard Gardening.
तो living room में सोफ़े के पीछे ये वॉल है जहाँ पे दो शेल्फ लगे हैं और इसी का makeover करेंगे हम आज। तो सबसे पहले इस Artificial fence को मैंने दो स्टिक ऑन हुक्स की हेल्प से वर्टिकली हैंग किया प्लैंक्स के किनारे। सेम ऐसा ही एक और फेंस मैंने डायगोनली ऑपोजिट वॉल पे भी लगाया है कॉर्नर में। काफ़ी खूबसूरत लुक देता है ये, वाइट बैकग्राउंड पे बहुत अच्छा लुक देता है। आप चाहें तो इसमें बटरफ्लाईज या आर्टिफिशियल फ्लावर्स भी लगा सकते हैं। अब ये set of 4 framed wall paintings जो मैंने अमेज़ोन से ख़रीदे थे, इनको मैं 2 साइड टेप की हेल्प से प्लैंक्स के ऊपर लगाऊंगी। ये काफ़ी लाइट वेट होने की वजह से ईजिली 2 साइड टेप से स्टिक हो जाते हैं और देखने में भी काफ़ी सटल लुक दे रहे थे वॉल पे। ये दोनों ही प्रोडक्ट्स का लिंक मैंने शेयर कर दिया है, इन केस आपको पसंद है प्रोडक्ट तो आप ख़रीद सकते हैं। अब बस इन शेल्फ्स पे भी कुछ आइटम्स डेकोरेट कर देते हैं, जैसे ये पॉटेड मार्बल पोथोस का प्लांट और सेम शेल्फ पे रखूँगी एक लैंटर्न। बहुत ज़्यादा आइटम्स रख के मैं शेल्फ्स को भरना नहीं चाहती थी, वरना बहुत कंजेस्टेड सा लुक आएगा। तो बस दो और आइटम दूसरी शेल्फ पे रखेंगे और हमारा लुक कंप्लीट होता है। तो ये वॉल हमारी रेडी हो गई इन जस्ट 15 मिनट्स। कोई सजेशन हो तो ज़रूर बताएं कमेंट करके। आज के लिए इतना ही। मैं जल्दी लेके आती हूँ बहुत सारे एक्साइटिंग वीडियोस, जैसे porch makeover video, water fountain video, home tour and many more. So stay tuned.